जय Shri Krishna friends, Krishna creative kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हम आपके लिए लेकर के आए हैं Doll cake design, जो कि बहुत ही trending है और जो पुराने Doll cake होते हैं वो बिल्कुल अलग है। ये नया डिज़ाइन मैंने क्रिएट किया है जो कि Doll cake का है और कस्टमर को बहुत ही पसंद आया। तो मैंने सोचा आपके साथ भी शेयर करूँ। तो इस डिज़ाइन को आप ज़रूर देखिए। इसका बनाने का तरीका बिल्कुल अलग है। इसके लिए हमें कोई भी मोल्ड की ज़रूरत नहीं है। सिंपल छः से सात इंच के केक टिन में इसको बना सकते हैं और बहुत ही सुंदर Doll cake बन करके तैयार होता है। तो आप इस वीडियो को पूरा देखिए जिससे कि आपको आधी अधूरी जानकारी नहीं मिले, पूरी जानकारी लीजिए और फिर केक की डिज़ाइन को try करिए। तो आपका केक भी बहुत ही खूबसूरत बनेगा। और अगर आपने ये केक पहले से बनाया है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिख करके बताइए कि मैम ये केक मैंने पहले बना लिया है। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का केक का फ्लेवर है पाइनएप्पल। इस Doll cake की डिज़ाइन के लिए फ्रेंड्स हमें कोई भी टिन की ज़रूरत नहीं है। नॉर्मल आप स्टील के प्लेन सरफेस वाले डिब्बे में भी केक को बेक कर सकते हैं और नहीं तो नॉर्मल केक टिन ले सकते हैं। तो छः इंच के केक टिन में इसको बेक किया है। इसको हम थ्री लेयर्स में डिवाइड करेंगे। और स्पॉन्ज बनाने के लिए हमने 220 ग्राम प्रीमिक्स लिया था, उसमें हाफ़ टी स्पून डाला था पाइनएप्पल इमल्सन और उसको पानी से अच्छे से मिक्स करके रिबन कंसिस्टेंसी तक का और उसमें एक चम्मच, एक टीस्पून ऑयल डाल करके मिक्स करके केक को बेक कर लिया था कढ़ाई में। तो कढ़ाई में बेक करने की वीडियोस बहुत सारी हैं। मैं अपने पूरे ऑर्डर्स कढ़ाई में या भगोने में या तवे पर ही बेक करके बनाती हूँ और बहुत अच्छा केक स्पंज oven से भी अच्छा रिज़ल्ट मिलता है जो हम अपना देसी जुगाड़ से केक बनाते हैं। तो ये हमने देखिए इस तरह से केक को कट करा है। आपने देखा ना, पहले दो लेयर प्लेन रखनी है और जो नीचे वाली लेयर है उसको वन क्वार्टर से कट कर देना है। आप देख करके कट करिए और जो बेस लिया है उस पर लगाएँगे हम थोड़ी सी क्रीम, नीचे रखा है गीला पेपर और पाइनएप्पल जो क्रस होता है उसमें पानी मिला करके ये हम शुगर सिरप तैयार करेंगे। इससे अंदर तक फ्लेवर आएगा हमारे केक स्पॉन्ज में और बहुत ही टेस्टी केक बन करके तैयार होगा। आप नॉर्मल शुगर सिरप से भी केक को सोक कर सकते हैं, लेकिन इस तरह से करेंगे तो फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा। ठीक है, अब क्रीम लगाएँगे, उसको अपना स्प्रेड कर लेंगे। नॉर्मल केक की तरह ही करेंगे अभी, बाद में इसका थोड़ा सा चेंज है प्रोसेस। तो इस तरह से देखिए आप किनारे से भी क्लीन करते चलेंगे, क्रीम को अच्छे से फैलाएँगे, बिल्कुल प्लेन सरफेस लाते हुए क्रस्ट डालेंगे, क्रस्ट को भी अच्छे से फैला लेंगे। फ्रेंड्स ये सेम डिज़ाइन के हम मैं कम से कम छः से सात केक बना चुकी हूँ। बहुत ही ट्रेंड में है ये डिज़ाइन, क्योंकि जो पुराना वाला Doll cake है वो हर किसी ने बनवा लिया है और हर कोई चाहता है हम अपने बच्चे का हर साल नया डिज़ाइन का केक बनाएं। तो इसलिए Doll cake का नया डिज़ाइन आपके लिए लेकर के आई हूँ। तो इसको देखिए, ज़रूर बनाइए। अब देखिए दूसरी लेयर रख दी है, उस पर शुगर सिरप से सोक करेंगे। सोक फ्रेंड्स बहुत अच्छे से किया करिए, इसी से हमारे केक में फ्लेवर भी आता है और मॉइस्चर भी आता है। अगर आप सोकिंग नहीं करेंगे तो हमारा केक ड्राई ड्राई लगेगा, जैसे ढोकला नहीं होता उसके ऊपर अगर पानी नहीं डालो तो वो गले में अटकता है, तो वो सूखापन दूर हो जाएगा हमारे मॉइस्ट करने से। तो अच्छे से मॉइस्ट करिए और दूसरी लेयर भी लगा लेंगे क्रीम की इस केक के ऊपर और इसको साइड से क्लीन कर लेंगे, ठीक है। अब इसका जो तरीका है वो चेंज है, तो अब आप वीडियो को स्किप मत करिए और बिल्कुल अच्छे से देखिए। अगर आपको ये केक बना चुके हैं तो फिर कोई बात नहीं, लेकिन अगर आपने अभी नहीं ट्राई किया है तो इसको आप प्रॉपर देखिए तभी अच्छे से बनेगा, नहीं तो ज़रा सी भी गलती होगी तो ये डिज़ाइन बिगड़ भी जाता है। तो अभी आधे में लगाएंगे हम अपना क्रस और जो बड़ा वाला पीस है ना जो हमने कट किया था एक लेयर, उसको रख देंगे इसके ऊपर, ठीक है। तो इसको रखेंगे और इसको भी अच्छे से सोक कर लेंगे। सोक करने के बाद फ्रेंड्स इस पर भी हम नॉर्मल जैसे करते हैं क्रीम को स्प्रेड करेंगे और उसके ऊपर लगाएंगे बिल्कुल थोड़े से पार्ट में क्रस, ठीक है। जो हमारा दूसरा वाला जो पोर्शन बचा हुआ है ना उसको रखेंगे हम इसके ऊपर क्रस लगा करके, ठीक है। तो आप पूछते हो क्रस मैम कौन सा यूज़ करना है, तो आप दो ब्रांड का मैं यूज़ करती हूँ, या तो मालाज का क्रस ले लीजिए, बहुत अच्छा होता है, और नहीं तो मोराज का। तो अभी ये वाला जो है मोराज का है, इसमें पाइनएप्पल के छोटे छोटे से क्यूब्स भी आते हैं, तो क्रंच आता है एक फ्रूट का, तो बहुत टेस्टी लगता है। तो ये मोराज का क्रस हमने यूज़ किया है और इसको इस तरह से फिनिश करते चलेंगे साथ के साथ। और फ्रेंड्स मैं अपने हर वीडियो में कहती हूँ कोई भी आपके क्वेश्चंस हुआ करें या आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा है तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछा करिए। अगर पूछेंगे नहीं तो प्रॉपर आपको समझ में कैसे आएगा। देखिए हमें तो नहीं पता आपको क्या चीज़ नहीं समझ में आ रही है, तो आप क्वेश्चन करेंगे, मैं आपका आंसर देने की पूरी कोशिश करूँगी। तो देखिए अभी छोटा वाला पार्ट हमने उसके ऊपर रख दिया है और इसको भी हम इस तरह से फिनिश कर लेंगे। तो ये हमारा जो केक बेस कैसे तैयार हो गया कि एक सीढ़ी नुमा आकार इसने ले लिया है, स्टेप वाला जो प्रो है वो हमारा केक बन करके तैयार हो गया। क्रम कोट कर लिया है, फिफ्टीन मिनट फ्रिज में रखने के बाद मिलते हैं। तो अब इसकी आइसिंग करेंगे, कोन में क्रीम भरेंगे। अब इसके में आइसिंग करनी है वाइट। तो आप कहेंगे अंदर क्यों पीली क्रीम डाल दी येलो कलर की, तो मैंने इसमें एक्चुअली फ्लेवर के लिए इमल्सन यूज़ किया था। अगर हम ऊपर इमल्सन हमको यूज़ नहीं कर सकते क्योंकि वाइट रखना है इसका डिज़ाइन, तो हमने अंदर इमल्सन यूज़ किया था क्योंकि जो हमारा जो इसेंस होता है ना और इमल्सन होता है दोनों में फ़र्क होता है। इमल्सन में कलर और फ्लेवर दोनों होते हैं और इसेंस में केवल फ्लेवर होता है। तो जो इमल्सन है ना उसका टेस्ट बहुत गजब का आता है और खुशबू तो इतनी अच्छी आती है कि दूर से भी अगर ये केक किसी के पास है तो वो दूर से ही बता देगा कि pineapple फ्लेवर का केक है।
तो इसलिए अंदर मैंने कहा इमल्सन यूज़ करूँगी थोड़ा सा डाल करके तो वो तो छुप जाएगा, लेकिन उसका जो टेस्ट है वो बिल्कुल बिंदास हो जाएगा। तो इसलिए तो अब हम ऊपर से क्रीम से इस तरह से कोन से इसको पूरा कवर ले, कर लेंगे फाइनल आइसिंग के लिए। इस केक को फ्रेंड्स आप फ्रिज में ज़रूर सेट करिए, क्रम कोट के लिए डायरेक्ट आइसिंग मत करिए। तो क्योंकि इसका डिज़ाइन थोड़ा सा ऐसे है, थोड़ी सी फिनिशिंग में प्रॉब्लम आएगी, लेकिन बहुत आसानी से कोई भी स्क्रैपर की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, कोई भी, बस इसी पैलेट नाइफ से आपकी फिनिशिंग हो जाएगी, ठीक है। तो इस तरह से देखिए प्लेन कर लेंगे जहाँ हमने क्रीम लगाई है और इसको अच्छे से फिनिशिंग करेंगे। अब फ्रेंड्स आप अगर क्रीम विपिंग में प्रॉब्लम आ रही है तो उसका भी सेपरेट वीडियो पड़ा हुआ है और मैंने इसके पहले दो तीन वीडियोस अपलोड इसलिए इस तरह से किए हैं कि उसमें मैंने बेस भी बताया कैसे बनाना है, क्रीम भी बताई है कैसे बनाना है और आइसिंग भी बताई है कि किसी को भी जो वीडियो ढूंढते हो नहीं मिलती है तो एक ही वीडियो में आपको सब कुछ मिल जाए और प्रॉब्लम नहीं हो। और पूछ लिया करिए, बिल्कुल भी झिझकिए मत, जो नहीं आता है वो पूछ लीजिए, पूछने में कोई प्रॉब्लम नहीं है और आपका आंसर आपको मिलेगा और आपकी प्रॉब्लम सॉल्व होगी। तो इस तरह से देखिए बिल्कुल अच्छे से फिनिशिंग हम साइड से क्रीम को अंदर करते हुए कर लेंगे, ठीक है। जो एक्स्ट्रा क्रीम निकलती है इसको स्क्रैपर घुमा करके निकाल देंगे और फिर उसको अंदर की तरफ लेते हुए अच्छे से आइसिंग कर लेंगे, ठीक है। और जो हमारे केक है ना वो स्टैंड आउट इसीलिए करते हैं कि हम केक की फिनिशिंग बहुत अच्छे से करते हैं और केक की फिनिशिंग ही इंसान को अट्रैक्ट करती है। पहले सामने से उसको केक दिखता है, खाता तो इंसान बाद में है ना, तो पहले दिखना अच्छा चाहिए, खाने का तो बाद में है, लेकिन टेस्ट में भी कंप्रोमाइज़ नहीं करिए, अच्छी क्वालिटी के प्रोडक्ट यूज़ करिए, आपके केक के भी ऑर्डर बहुत अच्छे आएंगे। तो यहाँ पर हमने न्यूट्रल जेल में ब्लैक कलर डाला है, या तो ब्लैक कलर डाल लीजिए या बिल्कुल डार्क ब्राउन वाला कलर डाल लीजिए, ठीक है। तो ब्लैक कलर डाला है इस तरह से, इसमें कोई भी पानी वानी ऐड नहीं करेंगे, पानी ऐड करेंगे तो ये फिर क्या होगा कि जो है ना बहेगी और हमारी जो शेप हमें बनानी है ना, कीज़ बनानी है पियानो की, तो इसको होल्ड नहीं करेंगी। तो इस तरह से बिना पानी डाले केवल कलर एक ड्रॉप डाल करके मिक्स करके कोन में पतला सा छेद करके इस तरह से आप कीज़ को ड्रॉ कर लीजिए। अगर आपको डायरेक्ट ड्रॉ करने में प्रॉब्लम हो रही है कि गड़बड़ हो जाएगी तो पहले आप एक टूथपिक लीजिए, उससे ड्रॉ कर लीजिए ऐसे, फिर उसके ऊपर ऊपर से इस कोन को चला दीजिए। अब इसमें हमने थोड़ा सा पानी अब ऐड किया है, बिल्कुल ज़रा सा टू ड्रॉप, फिर इसको फिल कर देंगे। अगर पानी नहीं ऐड करेंगे तो ये अब स्प्रेड नहीं होगी, तो इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करके इसको इस तरह से फिल कर देंगे अच्छे से कीज़ को। तो ये देखिए हमारी पियानो की कीज़ बन करके तैयार हो गई हैं। अब फ्रेंड्स हमने यहाँ पर ली है वाइट क्रीम, इसमें हम डालेंगे पिंक कलर, ठीक है। पिंक कलर डाल लीजिए या स्ट्रॉबेरी इमल्सन डाल लीजिए, फ्लेवर भी अच्छा आएगा और कलर भी, ठीक है। तो थोड़ा सा डार्क पिंक चाहिए था तो मैंने कलर का यूज़ किया है। अब इस तरह से रोज़ बनाएंगे तो इसके लिए थ्री बेस ऐसे बनाना है हमें। इसमें क्या करना है, जब बेस बनाएंगे आप तो कोन का जो जो नोज़ल का बड़ा वाला हिस्सा है उसको ऊपर रखेंगे, ठीक है। और जब आप इसकी लीव्स बनाएंगे तो आप इसका बड़ा वाला हिस्से को नीचे कर देंगे, ठीक है। ये नोज़ल पकड़ने का ही एक तरीका मेन है, पकड़ते गलत हैं तो फिर रोज़ नहीं बनता है। और इस तरह से पहले छोटी सी बड बनाएंगे, फिर उल्टा यू करते हुए आप लीफ बनाएंगे। एक लीफ पूरी होगी, उसके आधे हिस्से से दूसरी लीफ को बनाना स्टार्ट करेंगे, ठीक है। इस तरह से रोज़ बिल्कुल परफेक्ट बढ़िया रोज़ बन करके तैयार होगा। देखिए एक रोज़ हमने बना लिया है, अब इसको हम इस तरह से प्लेस कर देंगे। इसी तरह से फ्रेंड्स मैं तीन रोज़ बनाऊंगी और अब देखिए ये दूसरा रोज़ बन रहा है। इसी तरह से तीन बेस बनाएंगे, फिर नोज़ल को उल्टा घुमाएंगे। प्रॉपर दिखा रही हूँ आपको, कुछ भी स्किप नहीं किया है। और बहुत ही अच्छे से अगर आपने देख लिया, अगर आपको सीखना है तो कोई नहीं रोक सकता, कैसे भी सीख लोगे, लेकिन वीडियो को बिल्कुल अच्छे से ध्यान से देखेंगे तो आप एक एक चीज़ अच्छे से समझ पाएंगे। तो मेरी कोशिश यही रहती है कि मैं आपको पूरा अच्छे से डिटेल में हर चीज़ बताऊं, जिससे कि जिसको सीखना है वो सीख ले, बाकी जिसको नहीं सीखना है तो उसका नहीं है। कुछ लोग डिज़ाइन के लिए भी देखते हैं वीडियो, तो वो भी देखिए, क्योंकि डिज़ाइन कुछ होम बेकर्स हैं या कुछ लोग बनाते हैं घर में केक, तो डिज़ाइन देखना प्रेफर करते हैं, तो अच्छा है। तो आप भी नए नए डिज़ाइंस ट्राई करिए। तीन हमने रोज़ बना लिए इसी तरह से, अब हम इसको इस तरह से प्लेस कर देंगे। तो तीन रोज़ प्लेस कर दिए, ठीक है। अब हमने स्टार नोज़ल लिया है, जो मीडियम साइज़ का स्टार नोज़ल, एक बिल्कुल बारीक आता है, उससे दूसरे नंबर का ये स्टार नोज़ल है, ठीक है। तो इससे हम इस तरह से डिज़ाइन बना लेंगे। ये डिज़ाइन आप एन वन नोज़ल से भी बना सकते हो या एन टू नोज़ल से, थोड़ा सा बड़ा सा स्टार बनेगा बस, और कुछ नहीं। तो इस तरह से पूरा आउटलाइन हम इस तरह से स्टार बनाते हुए इसकी कवर कर लेंगे और केक का लुक बहुत ही सुंदर आएगा। आप देखिएगा अभी तो नीचे भी हम इसका बॉर्डर बना लेंगे। अब फ्रेंड्स इस तरह से बॉर्डर बनाने के बाद हम लेंगे अपनी डॉल। रेडीमेड मिलती है ये फिफ्टी रुपीज़ की ऑलमोस्ट मिल जाती है मार्केट में इजीली। आप रॉ मटेरियल केक शॉप से लें। अगर आपके पास इस तरह की Doll cake वाली नहीं मिल रही है ना, तो नॉर्मल बारबी डॉल ले लीजिए, लेकिन इस केक के लिए वो परफेक्ट नहीं रहती है क्योंकि उसका नीचे का हिस्सा मोटा होता है, इसलिए, ठीक है। नॉर्मल केक में तो आप वो लगा सकते हो फॉयल पेपर लगा करके, लेकिन इसमें आपको थोड़ा पतला ही हिस्सा चाहिए नीचे से, तो इस तरह की पचास रुपये मिल जाएगी बहुत आराम से, तो वो ले लीजिए। और इसको इस तरह से बिल्कुल छोटे वाले नोज़ल से, बिल्कुल बिल्कुल बारीक नोज़ल आता है ये स्टार शेप का नूर का, तो वो नोज़ल से आप इस तरह से कवर कर लीजिए, इसका ड्रेस बना लीजिए ऊपर का, और इसको यहाँ पर प्लेस कर देंगे, ठीक है। प्लेस करने के बाद हमने वही रोज़ लीफ वाला नोज़ल लिया है, उस तरह से इस तरह से यू बनाते हुए इसमें पेटल्स बना करके इसके फ्रॉक का घेर बना लेंगे, बहुत ही सुंदर सा। अब यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए हम लोगों से मिस्टेक होती है, यहाँ पर हो गई मिस्टेक, तो इसको हमें बनाना था नीचे से, नीचे से इसका घेर बनाना स्टार्ट करना था, जो कि जिससे कि दूसरी वाली फ्रिल जो हम बनाए ना तो वो उसके ऊपर आए। अभी देखिए मैंने नीचे से स्टार्ट किया है, तो इस तरह से इसके ऊपर से ये फ्रिल आएगी, ठीक है। तो आप ये गलती मत करिएगा। यहाँ पर देखिए कुछ हम म्यूजिक से रिलेटेड नोट्स बना लेते हैं, ऐसे उल्टा यू जैसा डब्लू जैसा बनता है और एक एस जैसा बनता है। लड़की का नाम था सुलेखा, वो भी लिख दिया है और सिल्वर स्टेट डस्ट कर दिया है। केक बन करके तैयार है। तो आपको केक अच्छा लगा हो तो चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा, राधे राधे, टेक केयर।